गलातियों गलातियों अध्या एक पौलुस की ओर से जो एक प्रीरित है जिसने एक ऐसा सेवा वरत धारन किया है जो उसे न तो मनुश्यों से प्राप्त हुआ है और न किसी एक मनुश्य द्वारा दिया गया है बल्कि इशुमसी द्वारा उस प्रंपिता परमेश्वर से जिसने इशुमसी को मरे हुँ में सिफ फिर से जिला दिया था दिया गया है और मेरे साथ जो भाई हैं उन सब की ओर से गलातिया छेत्र की कलिसियाओं के नाम हमारे परमपिता परमेश्वर और प्रभी इश्व मसी की ओर से तुमें अनुग्रा और शान्ति मिले जिसने हमारे पापों के लिए अपने आपको समर्पित कर दिया ताकि इस पापमुन संसार से जिसमें हम रह रहे हैं वह हमें छुटकारा दिला सके हमारे परम पिता परमेश्वर की यही इच्छा है वह सदा सरवदा महमावान हो आमीन मुझे अचरज है कि तुम लोग इतनी जल्दी उस परमेश्वर से मूँ मोड़ कर जिसने मसी के अनुगरा द्वारा तुम्हें बुलाया था किसी दूसरे सूसमचार की और जा रहे हो कोई दूसरा सूसमचार तो वास्तों में है ही नहीं किन्तु कुछ लोग ऐसे हैं जो तुम्हें भ्रम में डाल रहे हैं और मसी के सूसमचार में फेर फेर का जतन कर रहे हैं किन्तु चाहे हम हो और चाहे कोई स्वर्दूत फिर दोहरा रहा हूँ, कि यदी चाहे हम हों, और चाहे कोई स्वर्धूत, यदी तुम्हारे दोहरा स्विकार किये गए विंसी समचार सुनाता है, तो उसे धिक्कार है, क्या इससे तुम्हें ऐसा लगता है, कि मैं मनुश्यों का समर्थन चाहता हूँ, या या कि मुझे परमेश्वर का समर्थन मिले, अथ्वा क्या मैं मनुश्यों को प्रसंद करने का जतन कर रहा हूँ? यदि मैं मनुश्यों को प्रसंद करता, तो मैं मसी का सेवक कासा नहीं होता। हे भाईयो मैं तुम्हें जताना चाहता हूँ कि वह सुसमचार जिसका उपदेश तुम्हें मैंने दिया है कोई मनुष्य से प्राप सुसमचार नहीं है क्योंकि ना तो मैंने इसे किसी मनुष्य से पाया है और ना ही किसी मनुष्य ने इसकी शिक्षा मुझे दिया है बलकि दैवी संदेश के रूप में यास इश्व मसीद्वारा मेरे सामने प्रगट हुआ है यहुदी धर्म में मैं पहले कैसा जिया करता था उसे तुम सून चुके हो और तुम यह भी जानते हो कि मैंने परमेश्वर की कलिसिया पर कितना अत्यचार किया है और उसे मिटा डालने का प्रयास तक किया है यहुदी धर्म के पालने में मैं अपने युग के समकालिन यहुद्यों से आगे था क्योंकि मेरे पूरवजों से जो परमपराय मुझे मिली थी उनमें मेरी उत्साहपून आस्था थी किन्तु परमेश्वर ने तो मेरे जन्म से पहले ही मुझे चुन लिया था और अपने अनुग्रा में मुझे बुला लिया था ताकि वह मुझे अपने पूत्र का ज्यान करा दे जिससे मैं गैर यहुद्यों के बीच उसके सू समचार का प्रचार करूं उस समय ततकाल मैंने किसी मनुष्य से कोई राय नहीं ली और नहीं मैं उन लोगों के पास यरुशलिम गया जो मुझे से पहले प्रेरित बने थे बलकि मैं अरब को गया और फिर वहां से दमिश्ट लोटाया फिर तिन साल के बाद पत्रस से मिलने के लिए मैं यरुशलिम पहुँचा और उसके साथ एक पखवाड़े थेरा किन्तु वहां मैं प्रभू के भाई याकुब को छोड़ कर किसी भी दूसरे प्रेरित से नहीं मिला मैं परमीश्वर के सामने शाफ़त पुर्व कहता हूँ कि जो कुछ मैं लिख रहा हूँ उसमें जूट नहीं है उसके बाद मैं सीरिया और किलिखिया के प्रदेशों में गया किन्तु यहुदिया के मसी को मानने वाले कलिखिया व्यक्ति गतरूप से मुझे नहीं जानते थे किन्तु वे लोगों को कहते सुनते थे वही व्यक्ति जो पहले हमें सताय करता था उसी विश्वास यानि उसी मत का प्रचार कर रहा है जिसे उसने कभी नश्ट करने का प्रयास किया था मेरे कारण उन्होंने परमेश्वर की स्थूति की गलातियों अध्याय दो 14 साल बाद मैं फिर से यरुशलिम गया परनबास मेरे साथ था और 33 को भी मैंने साथ ले लिया था मैं परमेश्वर के दिव दर्शन के करन वहां गया था मैं गैर यहुद्यों के बीच जिस सूसमचार का उबदेश दिया करता हूं उसी सूसमचार को मैंने एक नीजी सभा के बीच कलिसिया के मुखियाओं को सुनाया मैं वहां इसलिए गया था कि परमेश्वर ने मुझे दर्शाया था कि मुझे वहां जाना चाहिए ताकि जो काम मैंने पिछले दुनों किया था या जिसे मैं कर रहा हूँ वह बेकार न चला जाए परिनाम स्वरुप तीतुस तक को जो मेरे साथ था यद्देपी वह युनानी हैं फिर भी उसे खतना कराने के लिए विवस नहीं किया गया किन्तु उन जूटे बंधों के कारण जो लुके छिपे हमारे बीच भेदिये के रूप में इशु मसी में हमारी स्वतंतरता का पता लगाने को इसलिए घुसाय थे कि हमें दास बना सकें या बात उठी किन्तु हमने उनकी अधिनता में घुटने नहीं टेके ताकि वह सत्य जो सुसमचार में निवास करता है तुमारे भीतर बना रहे किन्तु जाने माने प्रतिष्ठित लोगों से मुझे कुछ नहीं मिला वे कैसे भी थे मुझे इससे कोई अंतर नहीं पड़ता बिना किसी भेदभाव के सभी मनुष्य परमेश्वर के सामने एक जैसे हैं उन सम्मानित लोगों से मुझे या मेरे सूसमचार को कोई लाभ नहीं हुआ किन्तु इन मुख्याओं ने देखा कि परमेश्वर ने मुझे वैसे ही एक विशेश काम सौपा है जैसे पत्रस को परमेश्वर ने यहुदियों को सूसमचार सुनाने का काम दिया था पत्रस कैर यहुदि लोगों के लिए एक प्रेरित है परमेश्वर ने मुझे भी एक प्रेरित के रूप में काम करने की शक्ती दी है किन्तु मैं उन लोगों का प्रेरित हूँ जो यहुदि नहीं है इस प्रकार उन्होंने मुझ पर परमेश्वर के उस अनुगरा को समझ लिया और कलीशिया के इस्तंब समझे जाने वाले याकूब, पतरस और यहना ने बरनबास और मुझ से साज़ेदारी के प्रतीक रूप में हाथ मिला लिया और वे सहमत हो गए कि हम विधर्मियों के बीच उपदेश देते रहें और वे यहुदियों के बीच, उन्होंने हमसे बस यही कहा कि हम उनके निर्धनों का ध्यान रखें और मैं इसी काम को ना केवल करना चाहता था, बलकि इसके लिए लालाईद भी था किन्तु जब पत्रस अन्ताकिया आया, तो मैंने खुल कर उसका विरोध किया, क्योंकि वह अनुचीत था क्योंकि याकुब द्वारा भेजे हुए, कुछ लोगों के यहां पहुचने से पहले, वह गैर यहुदियों के साथ खाता पीता था किन्तु उन लोगों के आने के बाद उसने गैर यहुदियों से अपना हाथ खीच लिया, और सोय को उनसे अलग कर लिया, उसने उन लोगों के डर से ऐसा किया, जो चाहते थे कि गैर यहुदियों कभी खतना होना चाहिए, दूसरे यहुदियों ने भी इस दिखावे में उ अनुसार वे सीधे रास्ते पर नहीं चल रहे हैं तो सब के सामने पत्रस से कहा जब तुम यहुदी होकर भी गैर यहुदी का सच जीवन जीते हो तो फिर गैर यहुदियों को यहुदियों की रीती पर चलने को विवस कैसे कर सकते हो हम तो जन्म के यहुदी हैं हमारा पापी गैर यहुदि से कोई संबन नहीं है फिर भी हम यह जानते हैं कि किसी व्यक्ति को विवस्था के विधान का पालन करने के कारण नहीं बलकि इश्यु मसी में विश्वास के कारण नेट ठराय जाता है हमने इसलिए इश्यु मसी का विश्वास धारन किया है ताकि इश्यु मसी में अपनी स्थिती के कारण धर्मी ठराय जाना चाहते हैं हम ही विधर्मियों के समान पापी पाय जाएं तो इसका अर्थ क्या यह नहीं है कि मसी पाप को बढ़ावा देता है निश्य ही नहीं यदि जिसका मैं त्याग कर चुका हूँ उस रिती का ही फिर से उपदेश देने लगूँ तब तो मैं आज्या का उलंगहन करने वाला प्राधि बन जाऊंगा क्योंकि व्यवस्था के विधान के द्वारा व्यवस्था के लिए तो मैं मर चुका ताकि परमेश्वर के लिए मैं फिर से जी जाऊंँ मसी के साथ मुझे क्रूस पर चढ़ा दिया है इसी से अब आगे मैं जीवित नहीं हूँ किन्तु मसी मुझ में जीवित है सो इस शरीर में अब मैं जिस जीवन को जी रहा हूँ यह तो विश्वास पर ठीका है परमेश्वर के उस पुत्र के प्रती विश्वास पर जो मुझसे प्रेम करता था और जिसने अपने आपको मेरे लिए अरपित कर दिया मैं परमेश्वर के अनुग्रा को नहीं नाकार रहा हूँ, किन्तु यदि धार्मिक्ता वेवस्था के विधान के द्वारा परमेश्वर से नाता जुड़ा पाता, तो मसी बेकार ही अपने प्रांग क्यों देता। गलातियों अध्यायतिन क्या तुम इतने मुर्ख हो सकते हो, कि जिस जीवन को तुमने आत्मा से आरम किया, उसे अब हाड मास के सरीर के शक्ती से पूरा करोगे। तुमने इतने कश्ट क्या बेकार ही उठा है। आशा है कि वे बेकार नहीं थे। परमेश्वर जो तुमें आत्मा प्रदान करता है और जो तुमारे बीच आश्यर कर्म करता है, वा या इसलिए करता है कि तुम वेवस्था के विधान को पालते हो, या इसलिए कि तुमने सुसमचार को सुना है और उस पर विश्वास किया है, या वैसे ही है जैसे कि इबर यह जान लो इब्राहीम के सच्चे वन्षद वे ही हैं जो विश्वास करते हैं सास्त्र ने पहले ही बता दिया था परमेश्वर गैर यहोदियों को भी उनके विश्वास के कारण धर्मी ठहराएगा और इन शब्दों के साथ पहले से ही इब्राहीम को परमेश्वर द्वारा सूसमचार से आउगत करा दिया गया था इसलिए वे लोग जो विश्वास करते हैं विश्वासी इब्राहीम के साथ आशीश पाते हैं किन्तु वे सभी लोग जो वेवस्था के विधानों के पालन पर निर्भर रहते हैं, वे तो किसी अभिशाप के आधीन हैं, शास्त्र में लिखा है। ऐसा हर वेक्ति शापित है, जो वेवस्था के विधान की पुस्तक में लिखी हर बात का लगन के साथ पालन नहीं करता। अब यह इस पस्थ है कि वेवस्था के विधान के द्वारा परमेश्वर के सामने कोई भी नेक नहीं ठहरता है, क्योंकि शास्त्र के अनुसार। धर्मी वेक्ति विश्वास के सहारे जिएगा। मसी ने हमें इसलिए मुक्त किया कि इबराहिम को दी गई आशिष मसी इशू के द्वारा गैर यहुदियों को भी मिल सके ताकि विश्वास के द्वारा हम उस आत्मा को प्राप्त करें जिसका वचन दिया गया था। हे भाईयो अब मैं तुम्हें दैनिक जीवन से एक उधारन देने जा रहा हूँ। देखो जैसे किसी मनुष्य द्वारा कोई करार कर लिया जाने पर न तो उसे रद किया जा सकता है और नहीं उसमें से कुछ घटाया जा सकता है और न बढ़ाया। वैसे ही इब्राहीम और उसके भावी वनसज के साथ की गई प्रतिग्या के संदर में भी है। देखो सास्त्र यह नहीं कहता और उसके वनसजों को यदि ऐसा होता तो बहुतों की और संकेत होता। किन्तु सास्त्र में एक वचन का प्रयोग है सास्त्र कहता है और तेरे वन्षच को जो मसी है मेरा अभिप्रायया है कि जिस करार को परमेश्वर ने पहले ही सुनिश्चित कर दिया उसे 430 साल बाद आने वाला व्यवस्था का विधान नहीं बदल सकता और नहीं उसके वचन को नकारा ठहरा सकता है क्योंकि यदि उत्रधिकार व्यवस्था के विधान पर टिका है तो फिर वह वचन पर नहीं टिकेगा किन्तु परमेश्वर ने उत्रधिकार वचन के द्वारा मुगत रूप से इब्राहिम को दिया था फिर भला व्यवस्था के विधान का प्रेवजन क्या रहा आग्या उलंगन के अपरात के कारण व्यवस्था के विधान को वचन से जोड़ दिया गया था ताकि जिस के लिए वचन दिया गया था उस वनसच के आने तक वह रहे व्यवस्था का विधान एक मध्यस्थ के रूप में मूसा की सहता से स्वर्गदू द्वारा दिया गया था अब देखो मध्यस्थ तो दो के बीच होता है किन्तु परमेश्वर तो एक ही है क्या इसका या अर्थ है कि वेवस्था का विधान परमेश्वर के वचन का विरोधी है निश्चित रुप से नहीं क्योंकि यदि ऐसी वेवस्था का विधान दिया गया होता जो लोगों में जीवन का संचार कर सकता तो वह वेवस्था का विधान ही परमेश्वर के सामने धार्मिक्ता को सिध करने का साधन बन जाता किन्तु सास्त्र ने घोशना किये कि यह समुचा संसार पाप की शक्ति के अधीन है ताकि इश्य मसी में विश्वास के अधार पर जो वचन दिया गया है वह विश्वासी जनों को भी मिले इस विश्वास के आने से पहले हमें वेवस्था के विधान की देखरेक में इस आने वाले विश्वास के प्रगट होने तक बंदी के रूप में रखा गया इस प्रकार वेवस्था के विधान हमें मसी तक ले जाने के लिए एक कठोर अभिभावक था ताकि अपने विश्वास के अधार पर हम नेक ठाहरें अब जब यक विश्वास प्रगण हो चुका है तो हम उस कठोर अभिभावक के अधिन नहीं हैं इश्व मसी में विश्वास के कारण तुम सभी परमेश्वर की संतान हो क्योंकि तुम सभी जिन्होंने मसी का बक्तिस्मा ले लिया है मसी में समा गये हो सो अब किसी में कोई अंतर नहीं रहा ना कोई यहुदी रहा ना गैर यहुदी न डास रहा, न स्वतंत्र, न पुरूश रहा, न इस्त्री, क्योंकि इशु मसी में तुम सब एक हो, और क्योंकि तुम मसी के हो, तु फिर तुम इबराहीम के वंशज हो, और परमिश्वर ने जो वचन इबराहीम को दिया था, उस वचन के उत्रधिकारी हो. मैं कहता हूँ कि उत्रधिकारी जब तक बालक है तो चाहे सब कुछ का स्वामी वही होता है फिर भी वह दाज से अधी कुछ नहीं रहता वह अभी भावकों और घर के सेवकों के तब तक अधिन रहता है जब तक उसके पिता द्वारा निश्चित समय नहीं आ जाता हमारी भी ऐसी ही श्थिती है हम भी जब बच्चे थे तो संसारिक नियमों के दास थे किन्तु जब उचित अवसर आया तो परमेश्वर ने अपने पूत्र को भेजा जो एक इस्ट्री से जन्म था और व्यवस्था के अधिन जीता था ताकि वह व्योस्था के अधिन व्यक्तियों को मुक्त कर सके, जिससे हम परमेश्वर के गोधलिये बच्चे बन सकें, और फिर क्योंकि तुम परमेश्वर के पुत्र हो, सो उसने तुमारे हिर्देओं में पुत्र की आत्मा को भेजा, वही आत्मा हे अबा, हे पिता कहते वे पुकारती है इसलिए अब तु दास नहीं है बलकी पुत्र है और क्योंकि तु पुत्र है इसलिए तुझे परमेश्वर ने अपना उत्रधिकारी भी बनाया है पहले तुम लोग जब परमेश्वर को नहीं जानते थे तो तुम लोग देवता़ों के दास थे वे वास्तों में परमेश्वर नहीं थे, किन तु अब तुम परमेश्वर को जानते हो, या यूँ कहना चाहिए कि परमेश्वर के द्वारा अब तुम्हें पहचान लिया गया है, फिर तुम उन सार रहित, दुर्बल निमों की और क्यों लाट रहे हो, तुम फिर से उनके अ नहीं किया है वा सारा कहीं बेकार तो नहीं हो गया है हे भाईयो कृपिया मेरे जैसे बन जाओ देखो मैं भी तुमारे जैसा बन गया हूं या मेरी तुम से प्राथना है ऐसा नहीं है कि तुमने मेरे प्रति कोई अपराद किया है तुम तो जानते ही हो कि अपनी शारीरिक व उससे मुझे छोटा नहीं समझा और नहीं मेरा निशेत किया, बलकि तुमने परमेश्वर के स्वर्दूत के रूप में मेरा स्वागत किया, मानो मैं स्वय मसी इशू ही था। सो तुमारी उस प्रसंदता का क्या हुआ, मैं तुमारे लिए स्वय इस बात का शाक्षी हूँ कि यदि तुम समर्थ होते तो तुम अपनी आखें तक निकाल कर मुझे दे देते, सो क्या सज बोलने से ही मैं तुमारे शत्रू हो गया, तुमें वेवस्था के विधान पर चला चाहने वाले तुम में बड़ी गहरी रूची लेते हैं, किन्तु उनका उद्देश अच्छा नहीं है, वे तुमें मुझ से अलग करना चाहते हैं, ताकि तुम भी उनमें गहरी रूची ले सको, कोई किसी में सदा गहरी रूची लेता रहे, या तो एक अच्छी बात है, क पिर प्रसव वेदना को झेल रहा हूँ, जब तक तुम मसी जैसे ही नहीं हो जाते, मैं चाहता हूँ कि अभी तुम्हारे पास आप पहुंचूँ और तुम्हारे साथ अलग ही तरह से बाते करूँ, क्योंकि मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, कि तुम्हारे लिए क्या किया वेवस्था के विधान क्या धिन रहना, चाहने वालों से मैं पूछना चाहता हूँ, क्या तुमने वेवस्था के विधान का यह कहना नहीं सुना, कि इब्राहिम के दो पुत्र थे, एक कजन एक दासी से हुआ था, और दूसरे का एक स्वतंत्र इस्त्री से, दासी से पैद इन बातों का प्रतिकात्मक अर्थ है ये दो इस्त्रियां दो वाचाओं का प्रतिक है एक वाचा सिने परवत से प्राप्त हुआ था जिसने उन लोगों को जन्म दिया था जो दास्ता के लिए थे या वाचा हाजीरा से संबंदित है हाजीरा अरब में इस्थित सिने परवत क प्रतिक है वह वर्तमान यरुशलिम की और संकेत करती है क्योंकि वह अपने बच्चों के साथ दास्ता भुगत रही है किन्तु स्वर्ग मिस्थित यरुशलिम स्वतंत्र है और वही हमारी माता है सास्त्र कहता है बांच आनन्द मना तुने किसी को न जना हर्ष नात कर तुझको प्रसोव वेदना न हुई और हसी खुशी में खिल खिला क्योंकि परित्यक्ता की अंगिनत संताने है उसकी उतनी नहीं है जो पती वनती है इसलिए भाईयो अब तुम इसात की जैसी परमेश्वर के वचन की संतान हो किन्तु जैसे उस समय प्राकृतिक परिस्थितियों के अधिन पैदा हुआ आत्म की शक्ति से उत्पन हुए को सताता था वैसी ही इस्थिति आज है किन्तु देखो पवित्र सास्त्र क्या कहता है इस दासी और इसके पुत्र को निकाल कर बाहर करो क्योंकि यह दासी पुत्र तो स्वतंत्र इस्त्री के पुत्र के साथ पुत्र अधिकारी नहीं होगा इसलिए है भाईयो हम उस दासी की संतान नहीं हैं बलकि हम तो स्वतंत्र इस्त्री की संताने हैं मसी ने हमें स्वतंत्र किया है ताकि हम स्वतंत्रता का आनंद ले सकें इसलिए अपने विश्वास को द्रिड बनाय रखो और फिर से वेवस्था के विधान के जुए का बोज मत उठाओ सुनो स्वय मैं पॉलुस तुम से कह रहा हूं कि यदि खतना करा कर तुम फिर से वेवस्था के विधान की ओर लोटते हो तो तुमारे लिए मसी का कोई महत्व नहीं रहेगा अपना खतना कराने देने वाले प्रत्यक व्यक्ति को मैं एक बार फिर से जताय देता हूं कि उसे समुच्चे वेवस्था के विधान पर चलना अनिवार्य है तुम में से जितने भी लोग वेवस्था के पालन के कारण धर्मी के रूप में स्विक्रित होना चाहते हैं वे सभी मसी से दूर हो गए हैं और परमेश्वर के अनुगरा के छेत्र से बाहर हैं किन्तु हम विश्वास के दूरा परमेश्वर के सामने धर्मिस्युकार किया जाने की आशा रखते हैं आत्मा की सहाथा से हम इसकी बाट जो रहे हैं क्योंकि मसी इशु में इस थीती के लिए न तो खतना कराने का कोई महत्वा है और न खतना नहीं कराने का बल्कि उसमें तो प्रेम से पैदा होने वाले विश्वास कहीं महत्वा है। तुम तो बहुत अच्छी तरह एक मसी का जीवन जीते रहे हो। अब तुम्हें ऐसा क्या है जो सत्य पर चलने से रोक रहा है। ऐसी विमती जो तुम्हें सत्य से दूर कर रही है। क्यों तुम्हारे बुलाने मेरा पूरा भरोसा है कि तुम किसी भी दूसरे मत को नहीं अपनाओगे किन्तु तुम्हें विचलित करने वाला चाहे कोई भी हो उचीत दंड पाएगा हे भाईयो यदि मैं आज भी जैसा कि कुछ लोग मुझ पर लांचन लगाते हैं कि मैं खतने का प्रचार करता हूँ तो मुझे अब तक यातनाय क्यों दी जा रही हैं और यदि मैं अब भी खतने की आउशेकता का प्रचार करता हूँ तब तो मसी के कुरूस के कारण पैदा हुई मेरी सभी बाधाय समाप्त हो जानी चाहिए मैं तो चाहता हूँ कि वे जो तुम्हें डिगाना चाहते हैं खतना कराने के साथ साथ अपने आपको बगया ही करा डालते किन्तु भाईयो तुम्हें परमेश्वर ने स्वतंत्र रहने को चुना है किन्तु उस स्वतंत्रता को अपने आप पुन्सवभाव की पूर्ति का साधन मत बनने दो इसके विपरित प्रेम के कारण परस पर एक दुसरे की सेवा करो क्योंकि समूचे वेवस्था के विधान का सार संग्रह इस एक कथन में ही है किन्तु आपस में काट करते हुए यदि तुम एक दूसरे को खाते रहोगे तो देखो तुम आपस में ही एक दूसरे को समाव कर दोगे किन्तु मैं कहता हूँ कि आत्मा के अनुशाशन के अनुसार आशरन करो और अपनी पाप पुन प्रकृति की इच्छाओं की पूर्ति मत करो क्योंकि शारिरिक भौतिक अभिलाशाएं पवित्र आत्मा की अभिलाशाओं के और पवित्र आत्मा की अभिलाशाएं शारिरिक भौतिक अभिलाशाओं के विपरित होती है इनका आपस में विरोध है इसलिए तो जो तुम करना चाहते हो वा कर नहीं सकते किन्तु यदि तुम पवित्र आत्मा के अनुशाशन में चलते हो तो फिर वेवस्था के विधान के अधिन नहीं रहते अब देखो हमारे शरीर की पापपुन प्रकृति के कामों को तो सब जानते हैं वे हैं वेविचार, अपवित्रता, भोग विलास, मुर्ती पुजा, जादू टोना, बैर भाव, लड़ाई जगड़ा, डाह, क्रोध, स्वार्थिपन, मत भेद, फूट इश्या, नशा, लंप पढ़ता या ऐसी ही और बातें, अब मैं तुम्हें इन बातों के बारे में वैसे ही चेता रहा हूँ, जैसे मैंने तुम्हें पहले ही चेता दिया था, कि जो लोग ऐसी बातों में भाग लेंगे, वे परमेश्वर के राज्य का उत्रधिकार नहीं पाएंगे, जबकि पवित्र आत्मा, प्रेम, प्रसन्नता, शान्ती, धीरज, द्यायलूता, नेकी, विश्वास, नम्रता और आत्मस्यम उपजाता है, ऐसी बातों की विरोध में कोई विवस्था का विधान नहीं है, उन लोगों ने जो इशु मसी के हैं, अपने पाप पुन, मानो भाव को वासनाओं और इच्छाओं समेद क्रूस पर चला दिया है, क्योंकि जब हमारे इस नए जीवन का श्रोत आत्मा है, तो आओ, आत्मा के ही अनुसार चलें, हम अभिमानी न बनें, एक दूसरे को न चिढ़ाएं, और नहीं परस्पर इर्षय रखें हे भाईयों, तुम में से यदि कोई व्यक्ती, कोई पाप करते पकड़ जाए, तो तुम अध्यात्मिक जनों को चाहिए, कि नम्रता के साथ उसे धर्म के मार्क पर वापस लाने में सहता करो, और स्वय, अपने लिए भी साधानी बरतो, कि कहीं तुम स्वय भी किसी परिक्षा में न पर जाओ, परस्पर एक दूसरे का भार उठाओ, इस प्रकार तुम मसी की व्यवस्था का पालन करोगे, यदि कोई व्यक्ती महत्व पूर्ण ना होते वे भी, अपने को महत्व पर ही उसे अपने आप पर किसी दूसरे के साथ तुलन किये बिना गर्व करने का उसर मिलेगा, क्योंकि अपना दाइत्व हर किसी को स्वय ही उठाना है, जिसे परमेश्वर का वचन सुनाया गया है, उसे चाहिए कि जो उत्तम वस्तवें उसके पास हैं, उनमें अपने परमेश्वर को कोई बुद्धु नहीं बना सकता, क्योंकि जो जैसा बोएगा, वैसा ही काटेगा, जो अपनी काया के लिए बोएगा, वो अपनी काया से विनाश की फसल काटेगा, किन्तु जो आत्मा के खेत में बीच बोएगा, वो आत्मा के द्वारा अनंत जीवन की फ हल मिलेगा, सो जैसे ही कोई आउसर मिले, हमें सभी के साथ भलाई करनी चाहिए, विशेश कर अपने धर्म भाईयों के साथ, देखो मैंने तुम्हें स्वय अपने हाथ से कितने बड़े बड़े अक्षरों में लिखा है, ऐसे लोग जो शारिरिक रूप से अच्छा दिखाव करने चाहते हैं, तुम पर खतना कराने का दबाव डालते हैं, किन्तु वे ऐसा बस इसलिए करते हैं, कि उन्हें मसी के कुरूष के करन यातनाय न सहिनी पड़े, क्योंकि वे स्वय भी जिनका खतना हो चुका है, वेवस्था के विधान का पालन नहीं करते, किन्तु फिर भ मैं संसार के लिए, और संसार मेरे लिए मर गया, प्रभी इस्व मसी के उस कुरूष को छोड़ कर मुझे और किसी पर गर्व ना हो, क्योंकि ना तो खतने का कोई महत्व है, और ना बिना खतने का, यदि महत्व है, तो वह नई स्रिश्टी का है, इसलिए जो लोग इस धर् सेलेंगे, उन पर और परमेश्वर के इस्तरायल पर शांती तथा दया होती रहे, पत्र को समाप करते हुए, मैं तुम से वीनिती करता हूँ, कि अब मुझे कोई और दुख मत दो, क्योंकि मैं तो पहले ही अपने दे में इश्व के घावों को लिए घुम रहा हूँ, ये हमारे प्रभीश मसी का अनुग्रा तुमारी आत्माओं के साथ बना रहे, आमीन